हेलो, आज मैं आपके समक्ष अपने विचार प्रस्तुत करना चाहूँगा जो आज का सेंसेशनल टॉपिक जो बना हुआ है हमारे Karnataka में। सेंसेशनल टॉपिक बना हुआ है या इसे बनाया गया है, मुझे नहीं मालूम, मैं इस पे बात करना चाहूँगा। इसका सीधा उद्देश्य मैं बोलना चाहूँगा हिंदू वर्सेस मुस्लिम है। कितने सालों से बच्चे स्कूलों में पढ़ रहे हैं, कॉलेजेस में पढ़ रहे हैं, लेकिन ये विषय कुछ महीनों से बहुत ज़्यादा उग्र रूप ले रहा है हमारे Karnataka में, जो भारत के इतिहास में नहीं होना चाहिए था। ये बहुत ही दुर्भाग्य की बात है कि इस बार वो भारत में हो रहा है। मैं किसी धर्म का पक्ष नहीं लेता, हिंदू हो या मुस्लिम हो। ये भारत को धर्म निरपेक्ष देश कहा गया है, अनेकता में एकता कहा गया है, बहुत बहुत ही धर्मों वाला देश है जहाँ सब एकता से रहते हैं, ऐसा कहा गया है। लेकिन वो सब बातें आजकल सिर्फ किताबों में लिखी हुई ही सीमित रह गई हैं लगता है। पहले हिंदू मुस्लिम होता है, हर जगह होता है, हर स्टेट में होता है, हर राज्य में होता है, लेकिन Karnataka में जितनी उग्र स्थिति बनी हुई है वैसा किसी राज्य में नहीं है, ऐसा मैं मानता हूँ। यहाँ पे हिंदू वर्सेस मुस्लिम अब बड़ों से हटकर स्कूल कॉलेजेस तक पहुँच चुकी है इसकी आग। इसके पीछे कोई राजनीतिक दल है या नहीं है मुझे नहीं पता। अगर कोई राजनीतिक दल है तो ये बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण बात है इस देश के लिए, क्योंकि स्कूल ही ऐसी जगह होती थी जहाँ सब ये धर्म वर्म की बातें छोड़कर आपस में मिलजुल कर रहते थे। हमारे भी कई दोस्त हैं जो मुस्लिम हैं, सिख हैं, ईसाई हैं। हम इन सब चीज़ों में नहीं मानते, लेकिन आप जो आग तुमने लगा दी है ये स्कूलों में, अब ये कहाँ जाके रुकेगी मुझे पता नहीं है। और मैं ये जो टॉपिक बना हुआ है हमारे Karnataka में, विषय है जो मुस्लिम युवतियाँ हैं स्कूल कॉलेजेस में हैं, जो हिजाब बुर्खा पहन के जाना चाहती हैं, पहले से पहन के जाती थी या नहीं मुझे पता नहीं है, लेकिन अब कंपलसरी हमें पहन के जाना ही जाना है बोल के रट लगाए बैठी हुई हैं। स्कूल कॉलेजेस के बाहर धरना प्रदर्शन कर रही हैं, जिनके कुछ ही महीनों में परीक्षाएँ आने वाली हैं शायद। तो मैं उन सभी से कहना चाहूँगा, भाई स्कूल कॉलेजेस के अपने बनाए हुए नियम कानून हैं जो सभी को लागू लागू होते हैं, उन सब का हमको आदर करना चाहिए। स्कूल, कई स्कूल हैं यहाँ जिन्होंने यहाँ के प्राचार्यों ने कहा है कि पहले भी पहन के आते थे, लेकिन गेट के बाहर ही या फिर स्कूल के अंदर उतार के सामान्य स्थिति में रहते थे। पर अब ये बात इतनी उग्र हो चुकी है, नहीं हमें कॉलेजेस में भी पहनना है, स्कूल में भी पहनना है, इसके बिना हम रहेंगे ही नहीं। जैसे कि वो ऑक्सीजन हो, उसके बिना ये लोग रह नहीं सकते हैं। और इसके विरोध में जो हमारे हिंदू भाई हैं, वो केसरी बहनें हैं, केसरी शॉल धारण करके स्कूल कॉलेजेस जा रही हैं, जो कि बहुत ही गलत बात है। मैं इसका बहुत खंडन करता हूँ, विरोध करता हूँ। और हमारे जो हिंदू भाई बहन हैं, भीम आर्मी, ये लोग हिजाब और बुरखे के सपोर्ट में नीला शाल पहन के चल रहे हैं। भाई तुम किस दिशा में जा रहे हो? रंग बिरंगा स्कूल बना रहे हो क्या तुम लोग? स्कूल पढ़ाई करने जाते हो, ये सब करने जाते हो आप लोग? और इस सब के पीछे इनके माता पिता को सबसे महत्वपूर्ण मैं दोष देना चाहता हूँ, जो इन सब चीज़ों में इन सब का सपोर्ट कर रहे हैं, चाहे वो हिंदू हो या मुस्लिम हो। क्योंकि अगर माता पिता ने एक बार समझा दिया होता तो ये सब बच्चे इतना उग्र रूप नहीं ले सकते थे। इन सब का कारण इनके माता पिता भी हैं, जो चाहते हैं हमारे बच्चे हिंदू मुस्लिम ही करते रहे और इसी में मर जाएं। भाई जब तुम पढ़ोगे नहीं, लिखोगे नहीं, तो तुम्हारे दिमाग से ये धर्म की बातें जाएंगी कहाँ से? कई मुस्लिम लीडर्स का कहना है हमारे धर्म में औरतें पहले से ही पढ़ती नहीं थी, स्कूल कॉलेजेस कम जाती हैं और आप लोग ऐसा नियम ला दोगे तो और कम जाएंगे स्कूल। भाई तुम स्कूल कॉलेज पढ़ने के लिए भेज रहे हो, ड्रामा करने के लिए भेज रहे हो? हम्म पढ़ो, कहाँ मना कर रहा है? कौन सा स्कूल मना कर रहा है? कौन सी सरकार मना कर रही है तुमको पढ़ने से? तुम्हें स्कूल पढ़ने थोड़ी जाना है, तुम्हें तो ये सब ड्रामे करने हैं, हिजाब पहनना है, बुर्खा पहनना है। और इनके जो विरोध में हमारे हिंदू भाई बहन जो कर रहे हैं ना, केसरी शॉल, नीला शॉल, बहुत ही निंदनीय चीज़ है। मैं इनका भी सपोर्ट नहीं करता हूँ, ये सब नहीं करना चाहिए। अब ये बात Karnataka से निकलकर कई राज्यों तक भी पहुंच रही है। कई बड़े बड़े लीडर इसमें कूद रहे हैं, ये हिंदुस्तान है, तुम्हारा देश नहीं है, तुम देश छोड़ के जा सकते हो। भाई उनका उनका देश नहीं है तो तुम्हारा है। हम्म तुम जो बोलोगे वही चलेगा, तुम्हारी बातें मानेंगे वो लोग।
तो मैं स्कूल के छात्र छात्राओं से ही निवेदन करना चाहता हूँ, कृपया इन सब चीज़ों से बाहर निकलें। आप अच्छे से पढ़ाई करें, अपना भविष्य बनाएँ, इन सब चीज़ों में कुछ नहीं रखा है। जब आप बड़े हो जाएँगे और इस चीज़ को पीछे मुड़कर देखेंगे तो आप पाएँगे कि आपने ज़िंदगी में कुछ नहीं किया। ये पॉलिटिशियन जो राजनीतिक लोग हैं, आप लोगों को भड़का रहे हैं और आप लोग भड़क रहे हैं, वो अपने जो उनके गोल थे कि आप लोगों को भड़का सकें, आप भड़क रहे हैं, वो लोग उस चीज़ में पास हो रहे हैं और आप लोग जो भड़क रहे हैं और जो अपने ये दिलों में नफ़रत की भावना जगा के घूम रहे हैं, आप लोग इन सब चीज़ों में फेल हो चुके हैं। आप लोग ना स्कूल के प्रिंसिपल का, टीचर्स का किसी का आदर नहीं कर रहे हैं, इतना विरोधाभास जो कर रहे हैं, इतने दिनों तक कर रहे हैं, जबकि गवर्नमेंट इसके लिए रूल्स ऑलरेडी ला चुकी है, कह चुकी है, जो भी स्कूल और कॉलेजेस के संवैधानिक ड्रेसेस हैं वही उनको पहनना है और ये मामला अब सुप्रीम कोर्ट में जा चुका है। फिर भी आप लोग इतना ड्रामा कर रहे हैं, नहीं हमको ये पहनना ही है, हमको ये करना ही है। भाई करो, अपने घरों में करो, आपके जो धार्मिक स्थल हैं वहाँ करो। स्कूल उस सब के लिए करेक्ट जगह नहीं है जहाँ पर आपको ये सब करने देना देना चाहिए। सो प्लीज़ इस चीज़ को समझिए और इस सब चीज़ों से बाहर आइए और Karnataka की जो आप बेइज्जती कर रहे हो देश राष्ट्रीय लेवल पे और अंतर्राष्ट्रीय लेवल पे, इन सब चीज़ से बचिए। और राजनीतिक लोग चाहते ही हैं आप लोग दिलों में नफरत की भावनाएँ लेके घूमें, एक दूसरे से ईर्ष्या करें, ताकि वो लोग अपना मकसद निकालने में आ, सफल हो जाएं। तो उनको सफल होने मत दीजिए। आप लोग एक अच्छे भाईचारे से रहते थे, दोस्ती से रहते थे, वैसे ही रहिए। जब कल को आपके घर में खाने के लिए नहीं होगा, नौकरियां नहीं होंगी, कोई नहीं पूछने वाला भाई तू हिंदू के वहाँ नौकरी करने जा रहा है, मुस्लिम के वहाँ नौकरियां करने जा रहा है, तुम साथ में रहते हो, कोई नहीं पूछने वाला। आप काम कर रहे हो, रोटी कपड़ा कमा रहे हो, खा रहे हो, कोई तुम्हारे घर में नहीं पूछने आएगा तुमने स्कूल कॉलेजेस में बुर्का पहना था, हिजाब पहना था, केसरी शॉल पहना था। ये लोग आपकी दिशा भटका रहे हैं। कई जो विषय है जिस चीज़ों पे हमको बातें करनी चाहिए वो हम ना कर कर पुराने पीछे ही पड़े हुए हम लोग, Hindu muslim Hindu muslim Hindu muslim. जब तक हमारा देश ये Hindu muslim से बाहर नहीं आएगा, कुछ नहीं होने वाला हम लोगों का।
कितने विषय हैं जिस जिस चीज़ पे बहस हो सकती थी। और ये टीवी पे भी जब भी चालू करो, हिंदू मुस्लिम टाए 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 टाए, झगड़ा चलते रहता है, जैसे भेड़ बकरियाँ हो, जंगली जानवर हो, लड़ते रहते हैं। और ये अपने आप को लीडर बोलते हैं। जब लीडर ही ऐसे होंगे तो हम लोग कैसे हो सकते हैं, ये तो हम अंदाज़ा लगा ही सकते हैं। और मीडिया फुल सपोर्ट, उनको टीआरपी मिल रहा है। तो इन सब चीज़ों को ना कर कर हम अपने आप को बचा सकते हैं, अपने राज्य को बचा सकते हैं, अपने राष्ट्र को बचा सकते हैं। तो कृपया मैं इन विद्यार्थियों के माता पिता से निवेदन करना चाहूँगा, अपने बच्चों को समझाएँ और जो भी नियम कानून लागू होते हैं उसका पालन करें और शांति बनाए रखें प्रदेश में। धन्यवाद।